Hello and good morning student. How are you? I hope all of you are in good health. Today I have making online videos for class 2. Subject Science. Chapter name is Domestic Animal. Lecture 2. So, let's start it. So, let's start it. I will describe 4 points. I will describe the rest of the points. We get eggs from hen and duck. We get honey from beehives. Where are we from? We get meat from goat, chicken and fish. Where are we from? We get beef from pork, pork and corn. 7th point is we get silk from. Silk warm. It is used to make cloths. Where are we from silk? It is used to make cloths. It is used to make cloths. इसमें कप्रा बनाने के काम आता है यह से बनावा कप्रा काफ़े एक्सिंसिव होता है जिसे सकार्फ हो गया, अद्रेसेस मेटेरियल हो गए यह सारे बनते हैं we get wool from ship it is used to make woolen cloths हमें उल कहा से मिलता है, हमें वूल मिलता है ship से यानि के भेर से It is used to make woolen cloak, जो हमारे गरम कपरे बनाने के काम आते हैं Skin of dead animals is used as a leather, it is used to make purse, shoe, belt जो skin मड़ेवे जानवर को जो skin होता है, जो चमरा होता है, उससे क्या होता है, जो लेदर होता है तो हम इन चमरे का बेस्तमाल करते हैं, जो चमरे का इसितमाल करते हैं जो जो सबूरे जो reputation जॉंकी और केरी हेवी लोट फोर उस कुछ जानवर जो है वो हमारे लिए भारी समान उठाने के काम आते हैं जैसे कि हाती हो गया गोड़े हो गदा हो गया यह सब क्या है यह सब हमारा हेल्प करते हैं हेवी लोट यानिके भारी वजन उठाने के लिए 11th point है बच्चो Do you know कि आप जानते हो in early days human did not have car, buses और vehicles for transportation यानि कि जो हमारे पूर्वस थे उनके पास क्या था उनके पास था ना बसे था और नहीं कोई दूसरा गारी था नहीं कोई transportation था यह तो वो क्या करते थे वो करते थे so they use animals to move from one place to another such as horses, camel, etc. तो वो जानवरों को इस्तमाल करते थे एक जगा से दूसरे जगा जाने के लिए जैसे कि घोरे का इस्तमाल हो गया, camel का इस्तमाल हो गया, bullock, cart जो होता है, bell गारी उनका इस्तमाल वो करते थे बास समझ में आई? अब हम पढ़ेंगे पेट्स, पेट्स समझते हैं बचो, पाल तू, जिनको हम पालते हैं, पालते हैं, उनको हम क्या बोलते हैं, पेट्स बोलते हैं आणिमल कीप अट हम आएज हैं ज़नों वो ऐन जनको हम अपने घर पर रखते हैं, जनको हम अपना दोस्त बनाते हैं, वो क्या है, वो पेट्स कहलाते हैं जैसे काइट हो गया, रैविट हो गया, पैरonde हो गया ब्ली को पालते हैं, रइबिट को पालते हैं, पईरोड को tRIyma को भी पालते हैं, यह सारे पेट्स हो गएँ, अभी यह सारे हैश पी वाघाल को भागाती हैं, गषा जैसे कि Derekफ को भुझास ङए यह तरह को भाती यह स्व YOUR चीर करते हैं, एक cat chases my survey और बिल्ली क्या करती है हमारे घर से चुओ को भगाती है भगाती है न तो ये था बच्चो पेट्स आपको समझ में आई ये था आपका domestic animals का chapter यनि कि मैंने main points को आपको describe करके समझाया है मैं उम्मीद करती हूँ कि आपको ये chapter समझ में आया होगा So my dear student ये था आपका chapter domestic animal I hope कि मैंने जो भी आपको पढ़ाया है जो basic points मैंने समझाया है वो आपको समझ में आया होगा So please keep a study going on and stay at home, stay safe, have a nice day, take care, goodbye, thank you